नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Devbhoomi Career Point पर। आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए, आज सामान्य अध्ययन टेस्ट सीरीज के अंदर देखेंगे भाग 155 और लगातार मैं आपको टेस्ट सीरीजें दे रहा हूँ। आपको पता है दोस्तों, मंडे से लेकर सैटरडे तक मैंने आपका रूटीन बनाया है, जिसमें आपका यूके जीके की रिवीजन क्लासेस आपको मिल रही हैं, सामान्य हिंदी की रिवीजन क्लासेस आपको दी जा रही हैं। उसके अलावा अभी देखिए जीएस की रिवीजन क्लास शुरू नहीं हुई है, जिसको मैं कंप्यूटर के साथ शुरू करूंगा जल्दी ही आप लोगों के लिए। और बाकी यूके जी के टेस्ट सीरीज, सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज और जीएस की जो टेस्ट सीरीज है, ये कंटिन्यू मैंने आपके लिए की है। अगर आप इतना भी देखते हैं ना, तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आने वाले एग्जाम्स में ग्रुप सी के, ठीक है। आप देख लीजिएगा, पुराने जो स्टूडेंट हैं उनसे फीडबैक लीजिए। जो हमारी निरंतर यूट्यूब पर टेस्ट सीरीज चलती है, बहुत ही लाभदायक है सभी ग्रुप सी और उत्तराखंड पीसीएस में जो प्री एग्जाम बनता है, जहाँ पे उत्तराखंड और जीएस के क्वेश्चन होते हैं, तो इनको आप बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए कल के सेशन में देखिए काफ़ी लोगों को एक क्वेश्चन पे डाउट था, उसको मैं क्लियर करता हूँ। एक क्वेश्चन था कल के सेशन में आपका भाग 154 में कि निम्न में से कौन सा कथन स्थानीय समय के संबंध में सही है। मैंने इसका जो आपका राइट आंसर बताया था ओनली वन बताया था, जो कि सही था। इसमें काफ़ी लोगों को डाउट था, बट ये सही है दोस्तों, जो उत्तर मैंने कल बताया था वो सही है, केवल एक ही इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। स्थानीय समय की गणना सूर्य की छाया से भी होती है कि सूर्य की छाया आपका क्षैतिज पड़ रही है, लंबवत पड़ रही है, किस प्रकार से सूर्य की छाया संबंधित क्षेत्र में पड़ रही है, उसके आधार पर भी समय की गणना की जाती है। और दूसरा जो स्टेटमेंट था इसमें एक ही देशांतर पर स्थित स्थानों का स्थानीय समय अलग-अलग होता है, ये बिल्कुल गलत था और ऐसा ही उत्तर मैंने कल भी आपको बताया था, ठीक है। तो इसमें कोई भी आपका, अ, सुधार करने की आवश्यकता नहीं है, जो उत्तर कल बताया था बिल्कुल सही था। अब एग्जाम्पल के तौर पे सेकंड स्टेटमेंट के देख लो आप, भारत जो है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी अक्षांश पे है ना भारत, है नहीं। तो भारत का जो मानक समय लिया गया साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, माफ कीजिएगा देशांतर से लिया गया है। तो ये हमारी भारत की लोकेशन है और हमारे का भारत का जो समय रहता है ग्रीनविच के मानक समय से साढ़े पाँच घंटा प्लस में रहता है हमारा, है ना। अब ऐसा थोड़ी होता है कि भारत में हमारा गुजरात में शाम का पाँच बजा है तो अरुणाचल प्रदेश में सात बजा है, ऐसा थोड़ी होता है। जो समय हमारा गुजरात में होगा पश्चिम में, वही हमारे सबसे पूर्व में भी अरुणाचल में भी होगा, यानी कि एक देशांतर पर एक ही समय हमारा रहता है, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट इसमें गलत था, पहला वाला सही था और पहला वाला ही मैंने भी बताया था, तो इसमें सही करने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। क्लियर हुआ होगा। चलिए आज का टेस्ट शुरू करेंगे। तो आज का टेस्ट आपके सामने है, थोड़ा मैं इसको स्क्रीन को बड़ा कर देता हूँ एक मिनट, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन है आपके सामने, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2024 से हाल में ही कितने व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है? तो देखिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार बहुत महत्वपूर्ण है। रेमन मैग्सेसे को एशिया का नोबेल प्राइज भी कहा जाता है, एशिया का नोबेल पुरस्कार, ठीक है। एशिया का नोबेल कभी एग्जाम में बनेगा आपका क्वेश्चन तो आपको याद रखना है, रेमन मैग्सेसे को कहा जाता है। फिलीपींस की सरकार ये पुरस्कार देती है। इस बार रेमन मैग्सेसे दिया गया है पांच लोगों को, ठीक है। पाँच लोग हैं, इसमें से चार तो लोग हैं और एक इसमें संस्था है, प्लस वन इसमें एक संस्था है, ठीक है। थाईलैंड का एक ग्रामीण डॉक्टर मूवमेंट है, उसके लिए दिया गया ये, ठीक है, डॉक्टर मूवमेंट है उसको दिया गया मतलब। तो कुल मिला के पाँच लोगों को ये दिया गया, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ज़्यादा इसमें नाम याद रखने की आवश्यकता नहीं, बहुत कंफ्यूजिंग नाम है, ठीक है, बहुत ही कंफ्यूजिंग नाम है, फिर भी आप देख लेना। इसमें मतलब कुछ भूटान के, वियतनाम और इंडोनेशिया वगैरह और जापान के हैं लोग, ठीक है, जिसको मैं अभी कमेंट में पिन कर दूंगा, थोड़ा डिफिकल्ट नाम है, आप लोग देख के नोट्स बना लेना, ओके। तो कुल मिला के पांच लोगों को ये मिला है। हाँ, क्वेश्चन ये बन सकता है कि किस देश के नागरिक को नहीं मिला। देखिए इसमें भूटान के नागरिक को मिला है, नाम है कर्मा फुंसो। वियतनाम के नागरिक को मिला है, वियतनाम के नागरिक को इसमें मिला है, तो वियतनाम के नागरिक का नाम है न्यूगेन थी न्योक प्युंग। अब देखिए नाम ही समझ नहीं आएगा आपको। तीसरा इंडोनेशिया के व्यक्ति को मिला है, इंडोनेशिया, ठीक है। और चौथा जो है हमारा जापान के पर्सन को मिला है, जापान के पर्सन है हाओ मियाजाकी, ठीक है। और पांचवा हमारा थाईलैंड का, जो मैं बता रहा हूँ आपको, थाईलैंड का एक डॉक्टर्स मूवमेंट है, उसको दिया गया है। तो कौन सा शामिल नहीं है, मतलब इसमें क्वेश्चन ही बना सकता है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार हाल में पांच देशों के लोगों को दिया गया, इनमें से किस देश के नागरिक को नहीं मिला? तो जापान, इंडोनेशिया, भूटान दे देगा, पांच चौथी कंट्री कुछ और दे देगा। तो आपको याद रखना है जापान, इंडोनेशिया, वियतनाम, भूटान और थाईलैंड के लोगों को ये पुरस्कार मिला है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है आपने, ठीक है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है, तो कीजिए भैया सूची वन को सूची टू से सुमेलित। तो भैया देखिए 21 वर्ष की आयु जो होती है दिए गए विकल्पों में आपका पंचायत के सदस्य चुने जाने के लिए 21 वर्ष की आयु चाहिए, ठीक है, पंचायत यानी कि ग्राम पंचायत हो, क्षेत्र हो या जिला पंचायत हो। 25 वर्ष की आयु चाहिए आपका राज्य विधानसभा का सदस्य चुने जाने के लिए, यानी कि आपको एमएलए बनना है या एमपी बनना है, 25 साल चाहिए। 30 वर्ष की आयु चाहिए आपका राज्य विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए या आपको राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए। 35 वर्ष की आयु चाहिए भारत का राज्यपाल, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति बनने के लिए, तो ये हो जाएगा डी का 1 हो जाएगा, ठीक है। तो देख लीजिए भैया आपका ए का 2 हो जा रहा है, बी का 3, 2 3 4 1 हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। बाकी मैं हमेशा बोलता हूँ अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट लगता है, कुछ भी आपको ऐसा लगता है, तो आप लोग कमेंट ना करके मुझे पर्सनली व्हाट्सएप पे मैसेज कर देंगे तो बेहतर होगा। Nine seven six zero zero four zero four three four पे, ठीक है, ताकि मेरे को याद रहता है ना, फिर नेक्स्ट सेशन में उस क्वेश्चन को लेकर आऊंगा मैं। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्मित निर्वाचक मंडल में कौन शामिल नहीं होते हैं? देखिए नहीं जो है वो बताना है आपने इनमें से। तो वाइस प्रेसिडेंट का, प्रेसिडेंट का जब इलेक्शन होता है इनमें से कौन निर्वाचक मंडल में नहीं होते, नहीं वाला आपने बताना है, कौन नहीं होगा इनमें से।
ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका। देखिए आपका लोकसभा के निर्वाचित सदस्य रहते हैं इसमें, लोकसभा के मनोनीत सदस्य भी रहते हैं, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य भी होते हैं। राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों का मतलब नहीं होता वाइस प्रेसिडेंट के लिए, ठीक है। जबकि प्रेसिडेंट के इलेक्शन में ही भाग लेते हैं, राष्ट्रपति के चुनाव में तो भाग लेते हैं, बट उपराष्ट्रपति के चुनाव में ये भाग नहीं लेते। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 2005 में द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग किसकी अध्यक्षता में बनाया गया था? तो जो हमारा सेकंड जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो रिफॉर्म कमीशन था वो किसकी अध्यक्षता में बनाया गया था? तो 2005 में ही बनाया गया था वीरप्पा मोइली, ठीक है, वीरप्पा मोइली की अध्यक्षता में। तो यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वी मोइली, ठीक है, मोइली होना चाहिए, वीरप्पा मोइली। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र चार्टर मुख्यतः, अब बताना है आपके जो संयुक्त राष्ट्र का चार्टर है वो मुख्यतः किसके लिए दिए गए विकल्पों में? आप सभी को पता ही है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को, ठीक है, 1945 को स्थापित हुआ था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इसको स्थापित किया गया। और संयुक्त राष्ट्र संघ जो है भैया आपके इसके अलग-अलग हम पढ़ते हैं, अलग-अलग भाग हैं, जैसे कि आपकी इसमें महासभा है, जनरल असेंबली है, सुरक्षा परिषद है, और भी आर्थिक और सामाजिक परिषद है। वैसे ही भाई संयुक्त राष्ट्र चार्टर है, जो चार्टर बनाया गया इसमें कई बार ये भी क्वेश्चन बनता है ना कि चार्टर में कितने देशों ने साइन किए थे, पहले 50 देशों ने किए थे, फाइनली इसमें इक्यावन देश हो गए थे, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन बनता है। इस चार्टर में कितने आर्टिकल हैं, ये भी क्वेश्चन बना है। तो ये चार्टर जो मुख्यतः बनाया गया है शांति, न्याय, स्वतंत्रता और आर्थिक तथा सामाजिक अधिकारों जैसे व्यापक विषयों के लिए बनाया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी इसमें सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किसने कहा है कि संसदीय लोकतंत्र की कीमत नौकरशाही है? तो बताइए स्टेटमेंट किसने दिया है यहाँ पे, संसदीय लोकतंत्र की कीमत नौकरशाही है, ये किसका स्टेटमेंट है बताइए दिए गए विकल्पों में। अच्छा क्वेश्चन है भाई, देखिए फैक्ट वाले क्वेश्चन ला रहा हूं मैं आपके लिए, तो आपको अच्छे से याद करना है इन क्वेश्चनों को। हर्बर्ट मॉरिसन ने ये बोला है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, हर्बर्ट मॉरिसन, ठीक है, हर्बर्ट मॉरिसन का स्टेटमेंट है। आगे बढ़ेंगे, लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना पर आधारित है, यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? तो देखिए जो लोकसभा में हमारी सीटें हैं उन सीटों का जो आवंटन है वो 1971 की जनगणना पर है। हालांकि अब इसमें चेंज होगा, परिसीमन होगा, लेकिन ये फिक्स किया गया है फिलहाल 2026 तक के लिए। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है 2026, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख किससे संबंधित है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो हेलियोडोरस का जो बेसनगर अभिलेख है इसमें किसका नाम मिलता है भैया, किससे रिलेट करता है? अच्छा क्वेश्चन है।
तो ये केवल रिलेट करता है वासुदेव से, ठीक है, ऑप्शन डी जी इसका सही उत्तर है, केवल वासुदेव से, ऑप्शन डी बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे। इनमें से कौन सा अधिनियम 1856 में पारित किया गया था? तो बताना है आपने कौन सा अधिनियम इसमें 1856 में पारित हुआ था। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भैया, बताइए। ठीक है, तो ध्यान से अगर देखें दोस्तों, इसमें जो हमारा धार्मिक निष्पक्षता अधिनियम है ये आपका 1856 का नहीं है, ये तो आपका पहला गलत हो जाएगा। ठीक है, दूसरा आपका जो है इसमें सती निषेध अधिनियम, ये भी आपका अठारह सौ उनतीस का है, ये भी गलत हो जाएगा इसमें। हिंदू विवाह पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन सही हो जाएगा। अनुबंध की नीति जो थी हमारी अठारह सौ छप्पन में ही लाई गई थी, अनुबंध करना, ठीक है, तो किसी भी प्रकार का अनुबंध एग्रीमेंट के लिए लाई गई थी ये नीति, तो केवल तीन और चार हो जाएगा, इसका ऑप्शन सी होगा, तीन और चार। हाँ ठीक है, अधिनियम, हाँ ठीक है, ये दो ही होंगे, हिंदू विवाह पुनर्विवाह अधिनियम और अनुबंध की नीति ही लाया गया था। धार्मिक निःशक्तता अधिनियम जो था 1850 में लाया गया था, ये भी 1850 का है, बाकी ये दोनों आपका छप्पन के हैं, सही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? देखिए जो पहला गणतंत्र था वो वैशाली में स्थापित हो चुका था, और इसको स्थापित करने वाला इनमें से कौन था बताइए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, हिस्ट्री का है भाई, एंशिएंट हिस्ट्री का क्वेश्चन है। ठीक है, तो भैया ये था भैया शिशुनाग, शिशुनाग जो था भैया आपका शिशुनाग वंश का था ये, और इसने गणतंत्र पहला वैशाली में जो था, वैशाली उसमें एक बोल सकते हैं कि एक राज्य था, वहां पर पहला गणतंत्र इसने स्थापित किया था। ठीक है, महत्वपूर्ण है, अच्छे से याद रखिएगा। तो शिशुनाग जो राजवंश था एक हिसाब से देख सकते हैं मगध पर शासन करने वाला ये चौथा राजवंश था, मगध पे शासन करने वाला चौथा राजवंश था ये। ठीक है, इसमें कुल छह राजाएं हुए, छह राजा इसमें होते हैं, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे। चटगांव शस्त्रागार पर हमले के दौरान कौन सी महिला क्रांतिकारी मारी गई थी? तो देखिए जो चटगांव शस्त्रागार हमला हुआ था ये मास्टर सूर्य सेन जो हमारे थे, मास्टर सूर्य सेन उनके नेतृत्व में हुआ ना, उनके नेतृत्व में मास्टर सूर्य सेन। ठीक है, लेकिन इसमें भैया एक क्रांतिकारी महिला मारी गई थी, वो थी प्रीतिलता वाडेडर। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, प्रीतिलता वाडेडर। चलिए आगे बढ़ेंगे। निम्न में से कौन सा भुगतान संतुलन का घटक नहीं है? तो इनमें से कौन सा एक भुगतान संतुलन का घटक नहीं है? देखिए मैं गौर करता हूँ उत्तराखंड में बहुत से बच्चों का ये बोलना है कि इकोनॉमिक्स हमको समझ में कम आती है, इकोनॉमिक्स के जो टॉपिक हैं या क्वेश्चन हैं तो समझ में नहीं आ पाता हूँ। ठीक है, तो देखिए जब रिवीजन क्लास आएंगे तो मैं आसान बनाने की कोशिश करूंगा आपके लिए। अगर मैं बात करूँ भारत में भुगतान संतुलन का घटक नहीं है तो चालू खाता तो है, पूंजी खाता भी है, व्यापार खाता भी है, राजकोषीय खाता इसमें नहीं होगा। ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका, राजकोषीय खाता।
अगला देखिए, भारत सरकार के बजट के कुल घाटे में किस घाटे का सबसे अधिक योगदान है? तो भारत सरकार का जो बजट आता है उसमें जो टोटल लॉस होता है उसमें सबसे ज्यादा लॉस किस वाले घाटे का है, ये बताना है आपने। ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में बनता है। तो ये है भैया सबसे ज्यादा होता है भारत सरकार को राजकोषीय घाटा, ठीक है, राजकोषीय घाटा, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका, ठीक है, राजकोषीय घाटा सबसे ज्यादा है। चलिए आगे बढ़ेंगे। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत महिलाओं को स्वयं सहायता समूह के लिए कोलेटरल मुक्त ऋण की सीमा को 10 लाख से रुपए बढ़ाकर कितना कर लिया गया है? तो देखिए, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत महिलाओं को स्वयं सहायता समूह के लिए कोलेटरल मुक्त ऋण का मतलब ये होता है कि कोई भी लोन आप लेने जाएंगे ना तो आपको कोई भी चीज गिरवी ना रखना पड़े। बहुत से बैंक क्या बोलते हैं कि आप लोन लीजिए लेकिन आप जैसे कुछ गिरवी रखे, जैसे कि गोल्ड हो गया या अपने जमीन के कागज हो गए, घर के कागज हो गए, ठीक है, या कोई भी आपका बिजनेस बॉन्ड है, तो कोलेटरल फ्री बोलते हैं, यानी कि इसमें कोई भी प्रकार का बंध पत्र नहीं देना है, आपको डायरेक्ट लोन मिलेगा। अब 10 लाख से इसको बढ़ा के गवर्नमेंट ने कर दिया 20 लाख रुपए, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। और हाल में ही देखिए दोस्तों, एक महत्वपूर्ण और अपडेट है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, ठीक है, जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना थी इसमें पहले मैक्सिमम लिमिट 10 लाख रुपए थी, इसको भी बढ़ाकर अब 20 लाख रुपए कर दिया गया है, ठीक है। ये भी आप ध्यान रखना, एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा पक्का, क्योंकि हाल में ही चेंज हुआ है। प्रधानमंत्री मुद्रा स्कीम के तहत अधिकतम ऋण सीमा 20 लाख रुपए कर दी गई है। भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार भारत की कितनी फीसदी आबादी शहरों में निवास करती है? तो 2011 के अकॉर्डिंग पूछ रहा है, तो उस समय जो आंकड़े आए थे उसमें बताया गया था कि भारत की 31.1% जनसंख्या शहरों में निवास करती है, ठीक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य में नगरीय जनसंख्या की प्रतिशतता न्यूनतम थी? तो 2011 में जब जनगणना हुई उसमें दिए गए विकल्पों में से किस राज्य में जो अर्बन पॉपुलेशन थी, अर्बन पॉपुलेशन परसेंटेज के आधार पर सबसे कम रहा होगा? तो साफ पता चलता है भाई दिए गए विकल्पों में जो हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश में कम रही होगी ये, ठीक है, तो ऑप्शन डी होगा इसमें, ठीक है, हिमाचल प्रदेश राइट हो जाएगा इसमें। जैविक विविधता पर कन्वेंशन सीबीडी का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो देखिए जैविक विविधता पर जो कन्वेंशन हुआ था, ठीक है, इसका मुख्य उद्देश्य बताना है आपको। तो राइट आंसर जाएगा इसका, देखिए जैविक विविधता पर कन्वेंशन के मुख्य उद्देश्य दिए गए विकल्पों में होना चाहिए इसका सही उत्तर जैव विविधता के संरक्षण और सतत उपयोग को बढ़ावा देना, तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। जैव विविधता को संरक्षण देना यानी कि बायोडाइवर्सिटी को कंजर्वेशन करना उसका, और सतत उपयोग जो उसका सस्टेनेबल जो हमारा उसका उपयोग है उसको आगे बढ़ाना, ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला देखिए, कोपेन ने भारत के विशाल मैदान की जलवायु के लिए निम्न में से कौन से शब्दों का प्रयोग किया था? तो कोपेन ने देखिए भारत की जो जलवायु है उसका वर्गीकरण अलग-अलग आधार पर किया है और भारत में जो हमारे उत्तर का विशाल मैदान है, जो गंगा यमुना द्वारा बनाया गया विशाल निर्माण मैदान है, उत्तर का मैदान भी कहा जाता है जिसको, जो बहुत उपजाऊ है, इसके लिए उसने यूज किया है सी डब्ल्यू जी, ठीक है। जी इसमें गंगा को ही मेंशन करता है भाई, जी जो इसमें मेंशन करता है ना वो गंगा को मेंशन कर रहा है, ठीक है जी, ये ध्यान रखेंगे। इंग्लिश चैनल को अकेले तैरकर पार करने वाले सबसे उम्रदराज भारतीय तैराक हाल में ही कौन बने हैं? देखिए ये भी इंपॉर्टेंट था, करंट अफेयर में था भैया ये, ठीक है। तो इंग्लिश चैनल को पार किया इन्होंने, 49 इयर्स के हैं सिद्धार्थ अग्रवाल, चर्चा में रहे, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, सिद्धार्थ अग्रवाल, ठीक है। तो इन्होंने ये तैर कर पार किया इंग्लिश चैनल को, सिद्धार्थ अग्रवाल उनचास वर्ष के हैं और ये कारनामा इन्होंने किया था उनतीस अगस्त को, उनतीस अगस्त 2024 को। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्रिप्टो करेंसी के प्रबंध के संबंध में कौन सा सही नहीं है? तो इनमें आपको बताना है जो स्टेटमेंट दिए गए हैं क्रिप्टो करेंसी के बारे में कौन सा सही नहीं है, मतलब कौन सा मतलब सही नहीं है या गलत स्टेटमेंट बताने हैं आपने। तो सही नहीं है को आप जरूर देखना, नहीं है को भी कई बच्चे सही है पढ़ लेते हैं जल्दीबाजी में, ठीक है। इस प्रकार के प्रश्न जब भी एग्जाम में आते हैं बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा। क्रिप्टो करेंसी आप सभी को पता ही है, क्रिप्टो करेंसी एक आभासी मुद्रा होती है भाई, आभासी मुद्रा होती है ये। हालांकि कुछ देशों ने इसको वैधानिक दर्जा भी दिया है, जैसे आप बात करें बीच में एक देश था अल सल्वाडोर था आई थिंक, जिसने बिटकॉइन को यहाँ पर आ, मान्यता प्रदान की थी। ऐसे कुछ और भी देश हैं जो क्रिप्टो करेंसी को मान्यता दे रहे हैं, बट फिर भी अभी पूर्ण रूप से इसको मान्यता नहीं है। तो यह एक प्रकार की वैध मुद्रा लीगल टेंडर है, गलत हो जाएगा, ठीक है। ये अभी तक भी लीगल टेंडर नहीं है, इलीगल या ये जो वेब पर है केवल वेब पर ही यूज की जाती है, डार्क वेब पे यूज की जाती है, इसलिए इसको अभी प्रचलन में नहीं रखा गया है। इसका प्रबंधन संबंधित राष्ट्र की सरकार द्वारा किया जाता है। अभी भाई जब प्रचलन में नहीं तो राष्ट्र की सरकार कैसे करेगी, तो ये भी गलत हो जाएगा। भारत में आरबीआई ने इसका केंद्रीय बैंक के रूप में नियंत्रण करता है, ये भी गलत हो जाएगा। भारत सरकार ने तो साफ साफ बोला है भैया कि भारत में किसी भी प्रकार की क्रिप्टो करेंसी इलीगल होगी, ठीक है, अवैध होगी, वो मान्य नहीं है। तो किसी भी प्रकार की करेंसी जो है भारत में वो मान्य नहीं है, ठीक है, जो भी आभासी या क्रिप्टो करेंसी है। तो ये है भैया आज का टेस्ट। तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कौन सा सही नहीं है, तो भैया एक दो तीन तीनों ही सही नहीं है, ठीक है, नहीं है यानी कि तीनों गलत हैं, तीनों ही स्टेटमेंट गलत हैं, ठीक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका। तो दोस्तों ये था आज जीएस का टेस्ट 155वां भाग, ठीक है। आज उतना रिदम में टेस्ट हो नहीं पाया दोस्तों, थोड़ा आज देखिए कुछ इश्यू लग रहे हैं, थोड़ा फीवर सा फील हो रहा है, तो इस वजह से एक एनर्जी का जो लेवल था उतना अच्छा नहीं था, इसके लिए मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ। अब जल्दी मैं ठीक हो जाऊँगा, आपका जो रूटीन चल रहा है मंडे टू सैटरडे वाला उसको कंटिन्यू करेंगे। जाने से पहले हमेशा की तरह बोलूँगा यार, अपने जीवन में कम से कम एक पेड़ लगाएं और लोगों को भी इसके लिए अवेयर करें।
और मोटिवेशन करते रहें। बाकी जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में भैया। अगर कल संडे को पॉसिबल होगा तो कोई क्लास दूंगा, नहीं होगा तो फिर मंडे से वही जो रूटीन चल रहा है हमारा, Uttarakhand revision class, UK GK test, सामान्य हिंदी रिवीजन क्लास, हिंदी टेस्ट और साथ ही जीएस के टेस्ट सीरीज जो चल रहे हैं कंटिन्यू रहेंगे। ओके, आप इनका फ़ायदा उठाइए और मेहनत करते रहिए भैया, मोटिवेटेड रहिए, अपनी सेल्फ एनर्जी को रेस्टोर करके रखिए और बिल्कुल भी देखिए नेगेटिविटी नहीं लानी। अभी बहुत सी पोस्ट आ रही हैं, बहुत से देखिए कनिष्ठ सहायक वाला एग्जाम है, उसके बाद आपका पुलिस कांस्टेबल आना है, फॉरेस्ट गार्ड आना है, अभी सींचपाल आना है, तो आपका किसी न किसी में सिलेक्शन हो जाएगा। बस मेहनत करते रहें, अपने आप पे विश्वास रखें, ठीक है। किसी की बातों से ना डगमगाएं ना। बहुत से लोग होते हैं दुनिया में जो आपको डगमगाने की कोशिश करते हैं, बट अपने डिसीजन जो आपने लिया उस डिसीजन पर अडिग रहें और अपने फैसले पर हमेशा कॉन्फिडेंस रखें कि आपने जो फैसला किया था वो सही है और एक दिन आप सरकारी नौकरी लेके सबको दिखाएंगे कि आपके अंदर कितना पोटेंशियल था और आप ये आसानी से कर सकते थे। इसी उम्मीद के साथ दोस्तों जल्दी मिलूंगा। एक बार फिर से आप सभी को दशहरा पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं और बुराई पर अच्छाई की जीत का ये त्यौहार है दोस्तों। और आने वाले समय में भी दोस्तों मैं दुआ करूंगा कि आपके जीवन से जितनी भी नेगेटिविटी है और जितने भी फेलियर हैं वो दूर हो जाएं और जल्दी ही आपको सफलता का स्वाद मिले और उत्तराखंड की सरकारी नौकरी का सपना आपका सच हो। बाकी देखिए आज टेस्ट सीरीज इनरोल करने की लास्ट डेट है भैया, ऑफर के साथ 50% ऑफ चल रहा है अभी UKSSSC 100 plus full length Mahakumbh में। उसके बाद इसका प्राइस डबल हो जाएगा, तो आप लोग आज अवेल कर सकते हैं इस कोर्स को। Thank you for watching. जय हिंद, जय देवभूमि।